तो हेलो गाईस कैसे हैं आप सभी लोग आई होग सभी अच्छे होंगे सवस्त होंगे तो हम लोग निकल पड़ें रूम से और अभी कितना टाइम हो रहा है चार बच के तरेपन मिनट हो रही है और हम निकल पड़ें तो अभी देखते हैं अभी अभी हमको जाना है टिकेट हमिद Norwegian निकल पड़ें ले ने हैं पहले हमको परची बनवानी तो चलते हैं फिर तेम्ना इडी काड ले लिया हम निकल पड़ें बखुन की तरफ जैसमाता दी आप जैसमाता धी तो हमरी यातर है स्सिटार्ट हो चीकिए हम निकल पड़ें बख़वन की तरफ और हमने पान और दंडा ले लिया तो इसको लेके चलते हैं तेरे देरे बहुन की तरफ जय माता दी तो चलते हैं फिर आप से मिलते बाद में तो गई हम आदे राष्ते पाँज गे और यहां पर अभी रुके हैं तो हैं पर अबने ठोड़ा खाना पिना खाया केला और यह आपको दिखात आपसे मिलता है बाद में इंचे फेकते नीचे है आपस यहां ता कहा ता रहे हो हेलो जैट से जैट से लेडिस आगया गया पता नहीं यार यह शव लेकर आ गया सबी दर रख दे तो वाइस देखो लोग कितनी महनत कर रहे हैं उपर सावान लेकर जा रहे हैं बाई कितनी खlor Natal कर रहे हैं इना रौिट भाई बिलकुल यार रौःट भाई धक्का लगा थोड़ा जा उपचाटवादो बिलकुल बिलकुल जै माता दी बाई सी चीज के लिए आपर मज़ा है यार तोड़ी महनत करो धक्का लगा जलो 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 जै माता दी जै माता दी जै माता दी जै माता दी तो गैस अभी हम पहुच गए हैं अर्थकुआरी मंदिर मेरे पिछे आप देख रहे हो गए यह अर्थकुआरी मंदिर और अभी टाइम हो रहा है साड़े साथ और हमको यहां पर पाँचने में 2-5 गंटे लग गए तो कुछ ऐसा यहां का भी हूँ तो गाइस यह है भावन का रास्ता चलो हार दिवाई हमने भी बड़ा रास्ता ले लिया था तो एक अंकल ने बताया कि वाला रास्ता है थोड़ा कम बढ़ जाता है दूसरे रास्ते जाओ तो थाड़े तीन किलोमेटर थोड़ा छोटा रास्ता है तो देखते हैं इससे भी हमारे दोस्तों जलेगे कि हार्दिक भाई हम खाना खाने के लिए रुख गए थे इधर का नजारा देखे हैं हर्दी कितना अच्छा नजारा इधर यार बही पूरा इधर रेलवे शेशन पूरा कट रहा है कुछ दिख रहा हुए दर तो चलो नजारा बाद में देखेंग दिखेगा नहीं उदर उपर से दिखेगा चलते हैं जल्दी जल्दी उनको बहुत दूर जाना यार भी तो तो गईस यहां से भवन बचा है 2.25 किलोमेटर तो चलते हैं भी ज्यादा दूर नहीं है वस थोड़ी सी दूर बचा है अपर गाड़िया बगएर भी आ रही है अब हमारे दोस्त रोहित बगएर तो भी काफी नीचा है तो गईस लगबगग हम पॉचने वाले और हर्दी भाई की हालत खराब हो चुकिया तो हर्दी कैसी आलत है तो जैसी भी आलत है चड़ना तो पड़ाई को तो धीर धीर चट रहे हैं और आज मौसम भी काफी अच् बिफृदा कैन चलते धख चुक है अभी देखते आगे रश करते हैं नहीं तो फिर सीधा उपर जाके रश करेंगे के बूआ देखे आ नोब ना ली है सीधा उपर जाके हम तो सीधा उपर जाके ही रुखे अगा को अगर आप रूग गये तो फिर देट हो जा कि देख सकते हैं आज यसे कि 2 km कर रास्ता अपसिर यहां से भचा भी 2 km बहवन कर रास्ता तो डो किलमेटर जादे दूर निया पॉच जाएंगें पास है पास ही है जहां दस किलो मिटर हो चल के आगे हैं तो दो किलो में पर नहीं पड़ता है तो इतनी दूर आए तो उदर जाना ही पड़ेगा तो गाइस फाइनली हम पॉच गए मा के भवन और अमने परसाद वगरा भी ले लिया है तो अभी हमारे बाकी बंदे भी बच हुए हैं और कुछ बंदे आ चुके हमारे समर्थ जैसे बंदे तो निखिल वगरा भी पीछे आ रहे हैं तो उनके साथ चलते हैं फिर दर्शन करने के लिए तो अभी उनी का बेट कर रहा है जैसे आते हैं फिर चलेंगे क्यों आर्दी अब हालत कैसी तुम्हारी अभी हम कुछ नहीं रहा सकते हैं बताने लाइग नहीं है अभी इस परसन में है तो वेट करते हैं उनका निखिल वगरेगा फिर जैसी आते हैं फिर चलते हैं तो गाइस हमारे दर्शन हो गए अभी हम जा रहे हैं बहरा बाबा घाटी तो निकलते हैं फिर यहां से दो किलिमेटर दूर है नेखते कितना टाइम लगेगा एक से दो गंटे तो लगी जाएंगे चलते हैं real dude हालत होची तोडा हम चराब होची थोड़ा हम जा गएची मचल रू घण जाएंगे तो चलते हlik चलते हैं ऑप स्झेडी तो और ग। हम चलते हैं दो भिख साथ कड् awake जल रहे हैं तो चलता है रोही काईसा लग रहा है सीडियों से अच्छा लग रहा है इतना मतलब पैर-दर्द बाई एक जन्मत तो बगाया गया तो फिल जन्मत बूच रहा है? दूसरे सही महें यार वहाँ आधी खंणक कुभी है? बाई यहाँ असली मजातो हो पैदल चलने में यार जब तक जवानी बाई देख जल्दी? बाई देख गंडोला बाई यहाँ बाई तो फैनली गाईस हम पहुच गया है वहरब गाटी यहाँ पर देखो कितनी भीड हो रही है तो गाईस हमने परसाथ देली हम पहुच गया है वहरब गावाब तो यहाँ से अंदर परसा चड़ा के आते हैं फिर आपसे मिलता हम बाद में तो कुछ इस टाइब कावाब काफी ज्याद है भीड़ी भी लगी हुई यहाँ पर हमको इधर से जाना है तो गाईस बहरब गावाब के दर्चन हो चुके और अब ही हम जाना है कट्रा तो गाईस दो बच के 35 मिनट हो रही है और तो गाईस अम सुबह चल लेते पाच बजे और अभी डाई बच गया हमारे दर्चन बच के पैसन देवी की भी और भैराव गाटी के भी तो हमको अभी दो से धाह गंटे लग जाएगे नीचे उतरने में तो चलते हैं झालते हैं अब इस लोग नीचे पहुँच चुके और सब की अलत हो चुकी खराब बस मुझे चूड़ के अब हम लोग जा रहे है होटल या जाएंगे रिलवेस्टेशन तो जाएंगे अब हम जाएंगे घ्ल जाएंगे और हम जाएंगे सबस्क्राइव जाएंगे कि यहां पर आने के पास नहीं लेनी पड़ती हैं अभी चलते हैं होटल आपको बाद में दिखाते हैं तो गईज अभी होटल चैकाट करके हम पाँच गया हैं कट्रा जंक्शन और यहां से हम जाएंगे अपनी अपने घर तो अभी देखते हैं कॉंसिट्रेंड मिलती हमको औ और आपको भी बताता हूं कॉंसिट्रेंड और इसी बिलॉग का भी यहीं एंड गरते हैं तो आज के लिए बस इतना ही बिलॉग अचले होटा लाइक करते हैं और कमेंट करते हैं थैंक्स पर वाचिंग सब्स्क्राइब तो मैं चैनल